मैंने अपनी क्लासेस Teachmint पे शिफ्ट करी, क्योंकि अपने सपने थोड़े बड़े हैं। मैं आठ साल से सोच रहा था कि अपने खुद के लेक्चर्स का एक पैकेज बनाऊँ और Teachmint के लाइव क्लास रिकॉर्डिंग फीचर्स की वजह से लगभग एक साल में हर टॉपिक का कोर्स बनके तैयार है। अब मेरे स्टूडेंट्स पुराने या मिस लेक्चर देख सकते हैं और जिन्हें चाहिए वो बस रिकॉर्डेड लेक्चर्स के पैकेज ले सकते हैं। गुप्ता ट्यूटोरियल्स ब्रांड बन रहा है। इसीलिए तो कहते हैं कि Teachmint पे टीचिंग आसान है। आज ही डाउनलोड करें Teachmint, इंडिया का नंबर वन टीचिंग ऐप।
नमस्ते डियर, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है GDS info YouTube channel पे। अगर आप GDS का नौकरी करते हैं या फिर करना चाहते हैं और आपने GDS info को सब्सक्राइब नहीं किया, यह कैसा बात है भला। अगर जल्दी से जाइए GDS info को सब्सक्राइब कीजिए। और एक नोटिस हम थोड़ा लेट दे रहे हैं, ये जो है डाक भवन न्यू दिल्ली से छब्बीस आठ ट्वेंटी ट्वेंटी वन को रिलीज़ हो चुका था, हमारे पास भी तभी आ गया था। लेकिन बात है कि हमारे पास एक दिन में इतना सारा नोटिस आते हैं कि अगर हम सब पे वीडियो बनाने जाए तो लगभग हमको एक दो घंटे का अंदर, मतलब एक दो घंटे का गैप में हमको वीडियो पब्लिश करना होता है। इसलिए हम लोग जो है सॉर्टिंग करते हैं और उसके बाद हम वीडियो जो ऑथेंटिक वाला होता है, जो आपका ज़रूरत वाला वीडियो है, वो वीडियो पब्लिश करते हैं। ठीक है, तो ये वीडियो जो है हमको पब्लिश शायद करना चाहिए था, लेकिन अभी भी लेट नहीं हुआ। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं, डाक भवन न्यू दिल्ली से जो नोटिस निकला है ये है छब्बीस आठ ट्वेंटी ट्वेंटी वन को निकला है। ये जो कह रहे हैं ये यूनियन का मीटिंग का नोटिस है। Meeting with applicants of for recognition as GDS association to discuss modalities of re-verification to ensure transparency. यहाँ पे क्या है कि GDS का एंगेजमेंट जो प्रोसेस है, आप लोगों को शायद पता होगा कि ये एकदम हंड्रेड परसेंट ट्रांसपेरेंट प्रोसेस है। मतलब यहाँ पे ब्राइब या फिर घूस दे के या फिर कोई घपला करके जॉब लेना मुश्किल है, ठीक है। लेकिन होता है, फिर भी नहीं होता है ऐसा नहीं है, लेकिन फिर भी आ, कुछ लोग ब्राइब दे के भी निकल जाते हैं। जैसे कि शायद एक डुप्लीकेट मार्कशीट का सबमिट कर दिया और जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ तब थोड़ा ब्राइब दे दिया, और जब पुलिस वेरिफिकेशन हुआ तब थोड़ा ब्राइब या फिर घूस दे दिया, बस हो गया उनका जॉब। तो ये जो है ये सारा मुद्दे और भी बहुत सारा घपला का इशू है, ठीक है। और इसके साथ क्या है, हम लोगों ने पहले भी वीडियो बना के तैयार कर दिया था, पांच वीडियो बनाया था कि GDS का Engagement प्रोसेस चेंज होने वाला है, ठीक है। अगर आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है part 1 का, उसको पकड़िए और वहाँ से देखते देखते चले जाइए, ठीक है। कि पांच वीडियो है GDS का Engagement प्रोसेस का जो रिव्यू है, वो रिव्यू के बारे में डिस्कस तो करना होगा इनको। तो इसीलिए ये जो सारा डिस्कशन है ये एक साथ करेगा डिपार्टमेंट, और डिपार्टमेंट अकेला ये डिस्कस, डिपार्टमेंट तो खुद से डिस्कस कर ही चुका है, अब यूनियन के साथ बैठ के भी ये डिस्कस करेगा। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, ये नोटिस में क्या लिखा है, with reference to above subject it is informed that a meeting with GDS associations under chairmanship of member P will be held on, कब होगा, तीन नौ ट्वेंटी ट्वेंटी वन को, पंद्रह, अ, मतलब तीन बजे, तीन बजे होगा, बिकाल तीन बजे, room number three four seven D, Dak Bhavan, new Delhi से में ये होगा। ठीक है, ये क्या है, in the said meeting that concerned applicants for recognition as GDS associations are allowed to send not more than two representative. मतलब जितने भी GDS का यूनियन है वो हर कोई यूनियन टू रिप्रेजेंटेटिव अपना भेज सकता है। और यहाँ पे क्या है, the names of representatives may please be sent to S S section at the email, इस ईमेल के माध्यम से भेजना होगा, and direct representative to attend to the aforesaid meeting. In case of the applicant association is failing to attend the meeting, it will be understood that they have no suggestion to make the and modalities decided to ensure transparency in the process will be final. ठीक है, तो इसी मीटिंग में डिसाइड होगा कि भविष्य में एंगेजमेंट प्रोसेस पे क्या, अ, अप्लाई किया जाएगा ताकि प्रोसेस जो है कंप्लीट ट्रांसपेरेंट रहे। जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि GDS का जॉब जो है एकमात्र मेरिटोरियस पोस्ट है, आपका मेरिट के बेसिस पे ही आपको जॉब दिया जाता है, किसी और प्रोसेस के नहीं। तो इसीलिए ये जॉब को सिक्योर करना और भी मुश्किल है। जैसे कि अलग कोई, अ, डिपार्टमेंट, अ, एग्ज़ाम लेता है, जब एग्ज़ाम में जब सिलेक्शन होता है तब जो है ट्रांसपेरेंसी बना रहता है, लेकिन इसमें ट्रांसपेरेंसी बनाए रहना बहुत मुश्किल है और भारत सरकार ने इसमें ट्रांसपेरेंसी बहुत कठोरता से बजाय रखा है, मतलब ट्रांसपेरेंसी को मेंटेन किया हुआ है। ठीक है, तो इतना ही नोटिस था। अगर अभी भी आपने इतना अच्छा अपडेट के बदले हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप खुद के साथ और हमारे साथ दोनों के साथ अन्याय कर रहे हैं। जल्दी से जाइए, सब्सक्राइब कीजिए और अपना GDS ग्रुप में ये नोटिस दे दीजिए। ठीक है, गुड बाय। नेक्स्ट वीडियो लेके हम लोग अपडेट, ऑथेंटिक अपडेट लेके जल्दी से जल्दी आएंगे। आज के लिए इतना ही।